असलाम अलेकूं वेलकम बेक तो मैं ओनलाइन इंग्लिश क्लासे हमारी जॉक्स पर मॉटन इंग्लिश का जो चैप्टर चलना था पो तो आज हम उसके एक्सिसाइज को कम्प्लीट करेंगे तो हम जो हम यहां से स्टार्ट करते हैं यहां पर लिखाव है हूं माइट है जो होट तो यह स्टेटमेंट जो है इसमें आप लिखेंगे यह जो लाइन है इन लोगों ने कही थी और यह जो है फाइजा ने कहा था नमबर सी है थैंक्स तो हर आवर चिल्डरन विल बी सेफ यह अपैरिंट और टीचर एट किंडर गार्डन यह इन लोगों ने कहा था नमबर टी है प्लीज दू सम्थिंग अबाउट इट नौ तो तो दवायोर वें देविजिट था फाइजा पूथोल गार्डन तुसका मैं आपको दुबारा बता थे प्लीज दू सम्थिंग अबाउट नौ तो यह किसने कहा था विजा इन लेटर सम्वन फाइजा पूथोल गार्डन नमर लाइज से अधिटर विल लाइक इस वन तो फोटोगरेफर फ्रॉंब द नीश पेपर हगा अब यहां पर एक शिसाइब कर अद कैपिटल लैटर अं फुल स्टाप तो यहां पर हम कैपिटल लेटर फुल स्टाप लाइंगे एंग जिए अगैपिटल होगा मलिहा और मायरा आपी जैए पीञा पहुँ कैपिटल होगा बोथ went to wisdom school स्कूल क्या हाग आफुल स्कूल स्कूल लगा देंगे पिर ये टी जो है ये भी capital होगा they were in class थ्री दियर टीटर वस कॉल decep Kara ये मिस जो है ये भी capital होगा उस्ट स्मा भी capital होगा यहापर फुल स्कृप आजाएगा और यहां पे S यह भी आप capital कर देंगे यहां पे आप फुल स्टॉप लगा देंगे फिर शी वोर्श अवार कमीज फिर यहां पे आप फुल स्टॉप लगा देंगे यहां पे आप फुल स्टॉप लगा देंगे पिर T है आप इसको capital कर देंगे The girl's father worked in the commercial bank on Zaybun Nisa street तो इसमें जो Zaybun Nisa है इसका Z आप capital कर देंगे आपरी में फुल स्टॉप लगा देंगे यह कंप्लीटों के नीचे है We can use his, her or there to show that something belongs to someone These are called possessive adjectives Pfizer wrote a letter on her computer complete the sentence using his or her then find three sentence in this book that uses his, her or there तो इसमें मैं आपको बता देती हूँ अली ब्रश्ट इस तीत नुबर सेकंड है मिस सेड लॉस्ट हर बैग इसमें आप हर लगा देंगे और यह लास्ट है इसमें आप देयर लिग देंगे ओके तो यहां पर आप देख सकते हैं लिखा है प्रपोजिशन इसमें आप देख सकते हैं the carpet under the table was old the river under the bridge is flowing very swiftly again under the fence around the hell the house fell down the cat fell into the puddle last one is it was not easy to fly the aeroplane okay then our second last exercise now we are filling the blank screen with the correct past form of the verb first Faisa dashed back to her room Faisa went back to her room the children of the kindergarten were delighted she dashed the piece of wood into the soil she pushed next Faisa dashed it all together Faisa mixed it all together last is Hassan dashed carefully around the garden drove here we can write drove this is complete here you can see here this is our last exercise look at the road sign below do you know what the signs means? talk about them then try to make the sign to the label in the box here we will be given here we have to trend line we must change the way no through road no through road now we'll be asked to this no-through road here we will find next we have to take our petrol station petrol station number 4 we will find here you can use petrol station लिख देंगे, then number C है, no good vehicles, no good vehicles, आप number 2 में लिख देंगे, क्योंकि usually इन में ऐसा sign यूज़ किया जाता है, number D में maximum speed limit, तो maximum speed limit आप यहाँ पर लिख देंगे, क्योंकि already इसका जो लोगो है, वो ऐसा दिया वा है, कि उससे हम समझ सकते हैं, आपे maximum speed limit का ही है, नेक्स्ट है, warning slippery road, तो यह जो है, आप last में लिखेंगे, warning slippery road, यहाँ पर आएगा, warning slippery road, यह हो गया, अब जो last है, उस पर लिखावा है, warning road works, तो यह आप यहाँ पर लिख देंगे, warning, road works, okay, okay, तो यह हमारा चेप्टर था पो थोर उसके एक्ससाइज नहीं पर फिनिश होती है, इसका जो नेक्स चेप्टर है, और मिंशाला नेक्स वीडियो में करेंगे, अगर आपको यह वीडियो पसंदाए, तो यह वीडियो को मिसलाइक और सब्सक्राइब कर दें, इफिए वन्मोर वीडियो और डेली वीडियो इस चैनल, थैंक यू,